Hello friends, welcome to your channel history with AK sir. Bihar daroga SI 2021 का cut off देखेंगे आज। बिहार का जो सब इंस्पेक्टर का जो एग्जामिनेशन होता है उसका। cut off देखने से पहले कुछ यहाँ पर फैक्टर्स जो है बहुत ही डिसिसिव रोल प्ले करते हैं इसके अंदर, तो देख लेते हैं। सबसे पहले नेगेटिव मार्किंग क्या होगा इसके अंदर, तो देखिए यहाँ पर जो नेगेटिव मार्किंग है ना वो 0.2, ओके, तो 0.2 यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगा। उसके बाद में देखते हैं next is the exam level. Exam level के बारे में अगर बात करें तो 50-50 में डिवाइड कर देते हैं इसको हम लोग, ओके, 50-50। तो 50 जो था टफनेस लेवल बहुत ही ज़्यादा था, और जो 50 क्वेश्चंस ऐसे थे कि जो आप आसानी से कर सकते हो। देखो यहाँ पर 100 क्वेश्चंस दिए हुए थे, ऑब्वियसली जिसने दिया उसको तो पता ही होगा। तो 100 क्वेश्चन यहाँ पर 2 मार्क्स के लिए दिए हुए थे, 2 नंबर के लिए, तो यहाँ पे आपके 200 नंबर हो जाएंगे, that is 200 marks. तो मैं जो आपको cut off जो बताने वाला हूँ, ठीक है, तो cut off आपकी 200 मार्क्स में से रहेगी, वहाँ पर क्वेश्चंस नहीं होगा वो, तो कंफ्यूज ना हो। दूसरी चीज़ ये है कि जो मैंने इंक्लूड नहीं किया यहाँ पे कि जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, एक तो अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, दूसरा यहाँ पर बहुत सारे जो सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट्स हैं वो जो दूसरे एग्ज़ाम में सफल नहीं हो पाते, तो वो लाइक यूपीएससी से लेकर जो ग्रुप डी के जो पोस्ट हैं तो वहाँ तक वो लोग अपने एग्जामिनेशन के जो है फॉर्म भरते हैं। सिलेक्शन रेशो बहुत कम होते जा रहा है, लोग अपना एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है, अप्लाई बहुत ज़्यादा लोग करते हैं, और क्यों ना करें, एग्जामिनेशन है, कंपटीशन का उनके अंदर जज्बा है तो करेंगे ही, और अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर जो एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम को जो कॉम्पिटिटिवनेस है उसका तो बहुत ही ज़्यादा टफ बना देता है, ओके। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं जो सिर्फ यहाँ पर एसआई की तैयारी के लिए लगे हुए हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ग्रुप सी ग्रुप डी के एग्जामिनेशंस भी देते हैं, तो यहाँ पर अलग-अलग टाइप के आपको स्टूडेंट्स देखने के लिए मिलेंगे। तो एग्जामिनेशन का थोड़ा सा टफनेस लेवल यहाँ पे बढ़ जाता है इसके वजह से। चलिए बढ़ते हैं हमारे दूसरे टॉपिक की तरफ, that is cut off जो है सबसे मेन एंड हमारा जनरल की cut off देखेंगे। जनरल कैटेगरी का जो cut off है वो यहाँ पर 132 से लेकर के 136। अब मैं यहाँ पर जो बता रहा हूँ ना, ये क्या हो जाएंगे, ये मार्क्स हो जाएंगे, और ये कितना है, ये आउट ऑफ 200, मतलब 200 में से अगर आपके 132 से 136 बन रहे हैं तो आप यहाँ पर सेफ प्ले कर जाओगे। 86 से अगर 92 के बीच में अगर आपका यहाँ पर क्वेश्चन अगर बन रहा है, फीमेल हैं अगर आप जनरल कैटेगरी में, तो आपका आसानी से यहाँ पे क्लियर होने के चांसेस हैं। आगे बढ़ते हैं, दूसरा देखेंगे हम लोग यहाँ पर बीसी तो बी सी 124 से 128 मेल, अगर आप इस कैटेगरी में आते हो, इतने मार्क्स अगर आपके आते हैं मेल कैटेगरी में, तो आप सक्सेसफुली एग्ज़ाम को क्लियर कर ले सकते हो। 72 से 76 के बीच में अगर फीमेल अगर आप हैं और बीसी कैटेगरी में हैं तो यहाँ पर आपका आसानी से हो सकता है। ये एक अनुमानित that is expected cut off है। ईबीसी के बारे में बात करेंगे तो 120 से लेकर के 125 मेल अगर आप हैं, ध्यान रहे मैं यहाँ पर सिर्फ मार्क्स की बात कर रहा हूँ, 120 अगर बोलोगे तो 120 डिवाइड बाय टू करना है आपको आफ्टर नेगेटिव, तो 60 यहाँ पर जो क्वेश्चन है अगर आपके सही हो जा रहे हैं 60 से लेकर के तिरसठ के बीच में, तो आप यहाँ पे आसानी से ईबीसी के अंदर क्वालिफाई कर सकते हो। 62 इसका मतलब आपके 31 से लेकर के 33 क्वेश्चंस तक अगर हैं और आप फीमेल कैटेगरी में हो तो आपका ईबीसी में हो जाएगा। ओके, ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं। ईडब्ल्यूएस में 114, ओके, 114 मतलब ये यहाँ पर आपके 57 क्वेश्चंस, 57 से लेकर के 59 के बीच में अगर आपके क्वेश्चंस हैं और इतने मार्क्स हैं तो आसानी से हो जाएंगे। और यहाँ पर इसको डिवाइड बाय टू कर लेंगे तो आपको इसका 31 और इसका 33 मिल जाएगा ईडब्ल्यूएस का। आगे बढ़ते हैं हमारी दूसरी कैटेगरी की तरफ, that is SC category. Okay, तो एससी कैटेगरी की तरफ देखेंगे तो 98 से लेकर 104 अगर आपके मार्क्स हैं, दैट इज़ 49 क्वेश्चन से लेकर के यहाँ पर 52 क्वेश्चंस के अगर आप बीच में जा रहे हो तो मेल कैटेगरी में एससी के, तो आपका एग्जामिनेशन क्लियर हो जाएगा। 58 से 64 के बीच में, ठीक है, अगर आपके मार्क्स फीमेल कैटेगरी में आ रहे हैं तो इसको आप डिवाइड बाय टू करेंगे तो यहाँ पे 32 क्वेश्चंस हो जाएंगे। इसको आप अगर डिवाइड बाय टू करोगे तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे टू टू ज़ा फोर, एक बचा नाइन, तो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे एससी में। यस, क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं हम लोग। दूसरा देखते हैं एसटी की तरफ, तो एसटी में अगर आपके 114 से 120 अगर मेल कैटेगरी में है तो आप सक्सेसफुली एग्जाम क्लियर कर लोगे। 66 से 70 अगर फीमेल कैटेगरी में है तो यहाँ पर एग्ज़ाम आपका एसटी में क्लियर हो सकता है। ध्यान रहे ये आ, ये जो है कट ऑफ हम लोग जिसकी बात करते हैं तो ये एक अनुमानित कट ऑफ है, ठीक है, तो ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। और कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आप हिस्ट्री का एक बहुत ही अच्छा चैनल देख रहे हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूजीसी नेट सेट हो गया, बिहार के लिए मैंने एक दो वीडियोस तो डाले हैं अभी इंट्रोडक्शन टू बिहार, और bpsc के लिए जो हिस्ट्री लगता है दैट इज़ क्राउन जीके का, तो मैं वो इंग्लिश में यहाँ पर करवाने वाला हूँ, तो आप उसको देख सकते हैं।
यूपी जीआईसी के जो लेक्चरर के जो क्वेश्चन पेपर है और उसका जो कट ऑफ है, उसका जो आंसर की है, वो भी हम लोगों ने यहाँ पर डाला है। और उसके बाद में आप पीजीटी देखेंगे, टीजीटी देखेंगे, पीजीटी का भी आंसर की हमारे यहाँ पर चैनल पे है। महाराष्ट्र का जो सेट का एग्जामिनेशन होता है, दैट इज़ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, तो वहाँ पर काफ़ी क्वेश्चन पेपर्स हैं, वहाँ पर उसके आंसर की भी हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और भी आगे हम लोग ये सीरीज़ चलाएंगे बिहार जीके की, ठीक है। चलो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।